Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है all state scheme 2024। 2024 की। फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में बात करेंगे सभी इंपॉर्टेंट State Schemes के बारे में, जो भी स्टेट गवर्नमेंट ने जो भी नई नई योजनाएं शुरू करी हैं उनसे रिलेटेड mcqs हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। सो जनवरी से जुलाई तक की सभी इंपॉर्टेंट स्कीम्स को कवर करेंगे। सो अगर आप किसी भी competitive exams की प्रिपरेशन कर रही हैं, ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। सो आइए फ्रेंड्स, इस इंपॉर्टेंट सेशन को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which state government has launched Upvan Yojana and heritage tree adoption scheme. तो कौन सी राज्य की सरकार है जिसने उपवन योजना और विरासत वृक्ष गोद लेने की जो योजना है इसे शुरू किया है? तो यहाँ पे हमें दो स्कीम्स के बारे में बात करना है। इन दोनों स्कीम को शुरू किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने। बात करेंगे एक एक स्कीम्स के बारे में, क्या है ये योजना। तो देखिए, उपवन योजना का मेन उद्देश्य क्या है? To enhance green cover across the state from urban areas to rural village. तो उपवन योजना का मेन उद्देश्य है शहरी क्षेत्रों से लेके जो ग्रामीण गांव हैं वहां तक पूरे राज्य में हरित आवरण को बढ़ाना। सेकेंड स्कीम क्या है? हेरिटेज ट्री अडॉप्शन स्कीम। इसका मेन उद्देश्य क्या है? जो स्टेट में देखिए, जो स्टेट में बोटानिकल हेरिटेज है, जो राज्य की समृद्ध वनस्पति विरासत है, उसको संरक्षित करना। तो दोनों स्कीम को किसने शुरू किया है? यूपी गवर्नमेंट ने।
अगला क्वेश्चन है friends, which state government has launched Ladla Bhai Yojana. किस राज्य सरकार ने लाडला भाई योजना को शुरू किया है? तो फ्रेंड्स ये जो योजना है इसे शुरू किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, लाडला भाई योजना किस सरकार ने शुरू किया है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करती हैं। सो इस योजना को क्यों शुरू किया गया? To provide financial assistance and skill development opportunity to male youth. जो पुरुष युवा है उनको वित्तीय सहायता और कौशल विकास के अवसर प्रदान करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया था। ये योजना इंस्पायर्ड किससे है? तो जो लाडली बहना योजना जो शुरू की थी देखिए सरकार ने, उसकी सक्सेस से इंस्पायर्ड है। तो ये योजना काफ़ी सक्सेसफुल रही थी स्टेट गवर्नमेंट की और इसी से इंस्पायर होकर लाडला भाई योजना भी शुरू की है किसने? महाराष्ट्र सरकार ने।
अगला question, which state government has launched Savera programme. किस राज्य की सरकार ने देखिए सवेरा कार्यक्रम को शुरू किया है? सही आंसर है हरियाणा। तो हरियाणा गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है सवेरा प्रोग्राम। इस प्रोग्राम का मेन उद्देश्य क्या है? Early detection and prevention of breast cancer. जो ब्रेस्ट कैंसर है उसका शीघ्र पता लगाना और उसको रोकना इसका उद्देश्य है। इसकी शुरुआत मेदांता फाउंडेशन ने हेल्थ डिपार्टमेंट जो है गुड़गांव में उनके सहयोग से इस इनिशिएटिव को शुरू किया था। तो सवेरा प्रोग्राम किसने शुरू किया है? याद रखेंगे फ्रेंड्स, हरियाणा गवर्नमेंट ने।
आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which state government has launched Mitra Van initiative. तो जो मित्र वन पहल है ये किसने शुरू करी है? इस पहल को उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। तो ये पहल जो नेपाल बॉर्डर के पास एक तरीके का ट्री प्लांटेशन जन अभियान है जिसे यूपी गवर्नमेंट ने शुरू किया। इसका मेन ऑब्जेक्टिव है ग्रीन कवर को बढ़ाना। 35 करोड़ सेपलिंग्स को लगा के जो ग्रीन कवर है उसको बढ़ाना इसका मेन उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करती हैं, देखिए which state government launched Labh scheme. So Labh scheme जो है किस सरकार ने शुरू की है? उड़ीसा गवर्नमेंट ने इस योजना को शुरू किया है। लाभ जो है इसका पूरा नाम देखिए, इसका पूरा नाम है लघु बना जातीय द्रव्य क्रिय। ये थोड़ा सा अदर लैंग्वेज में है इसलिए आप बस इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा। इसको शुरू किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। ये 100% state funded minimum support price scheme है फॉर माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। तो जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है उसके लिए इस स्कीम को शुरू किया गया था। पूरी तरीके से स्टेट फंडेड स्कीम है ये। इस स्कीम में जो ट्राइबल्स के प्राइमरी कलेक्टर्स हैं उनको एम्पावर करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट बात करते हैं देखिए मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान की। कौन से राज्य की सरकार है जिसने मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान को शुरू किया? तो इस अभियान को शुरू किया है असम गवर्नमेंट ने। इस अभियान को शुरू करने का मेन उद्देश्य है जो रूरल वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको एम्पावर करना, यानी जो ग्रामीण महिला उद्यमी हैं उनको सशक्त बनाना इसका उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है which state government launched Ramlala Darshan scheme. किस राज्य की सरकार ने रामलला दर्शन योजना शुरू की? तो इसे शुरू किया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। इस स्कीम को देखिए लॉन्च किया है छत्तीसगढ़ के सीएम विष्णुदेव साई ने। Approximately 20,000 pilgrims will be taken for the Shri Ram Lalla Darshan annually. तो इस स्कीम के तहत हर एक साल लगभग 20,000 तीर्थयात्रियों को श्री राम लला के दर्शन के लिए ले जाया जाएगा। तो यही इस स्कीम का उद्देश्य है जिसका नाम है रामलला दर्शन स्कीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government has launched Mukhyamantri Nijut Moina scheme. Right answer है असम। असम गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना को। अब इस योजना की बात करें तो इस योजना का उद्देश्य है गर्ल्स एजुकेशन को प्रमोट करना और जो स्टेट में चाइल्ड मैरिज होती है उसको रोकना, बाल विवाह को रोकना। भाई जब एक गर्ल एम्पावर होगी तो उससे क्या उससे क्या होगा, जो चाइल्ड मैरिज के इंसिडेंट्स होते हैं, जो केसेस होते हैं ना, वो भी कम होंगे। तो इसलिए इसका उद्देश्य है गर्ल्स की एजुकेशन को बढ़ावा देना। इस स्कीम से लगभग स्टेट की 10 लाख जो गर्ल्स हैं उनको बेनिफिट मिलेगा। तो ये किसने शुरू करी है? असम गवर्नमेंट ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state launched school on wheels initiative for student in relief camp. किस राज्य ने राहत शिविरों में छात्रों के लिए स्कूल्स ऑन व्हील्स पहल को शुरू किया? तो ये पहल शुरू की है मणिपुर गवर्नमेंट ने। इस इनिशिएटिव को शुरू करने का मेन पर्पज़ है to provide education to student जो कि रिलीफ कैंप्स में रह रही हैं, जो वहाँ पे शरण ले रही स्टूडेंट्स हैं उनको एजुकेशन प्रोवाइड करना। इस इनिशिएटिव को इनॉग्रेट किया था मणिपुर की फॉर्मर गवर्नर अनुसुईया उइकी ने। करंट में मणिपुर के गवर्नर जो है लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हैं, इनको एडिशनल चार्ज मिला है मणिपुर के गवर्नर का। नेक्स्ट स्कीम है योग्य श्री स्कीम। तो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने योग्य श्री योजना शुरू की है? देखिए तो ये योजना शुरू की है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने। इस स्कीम की बात करें तो इसका मेन पर्पस क्या है? To provide free training modules for S C and S T students in West Bengal, specially जो किसी एंट्रेंस एग्ज़ाम या competitive exams की प्रिपरेशन कर रही हैं तो उन सभी एस सी और एस टी स्टूडेंट्स को फ्री में ट्रेनिंग प्रोवाइड करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which state government has launched the Mukhyamantri Majhi Ladki Bahin scheme. किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना शुरू की? तो इस योजना को शुरू किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। महाराष्ट्र के डेप्यूटी सीएम और फाइनेंस मिनिस्टर अजीत पवार ने इस स्कीम की अनाउंसमेंट करी। इस स्कीम के अंडर में जो महाराष्ट्र में देखिए जितनी वुमेंस हैं 21 से 60 इयर्स के बीच, उनको हर एक महीने 1500 रुपीज़ की फाइनेंशियल असिस्टेंट यानी वित्तीय सहायता मिलेगी इस स्कीम के माध्यम से। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी competitive exams की प्रिपरेशन कर रही हैं तो उन सभी competitive exams के लिए आपको हमारी eBooks काफ़ी हेल्प करेंगी, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं। इन सभी eBooks को आप कैसे देखिए बाय कर सकते हैं, तो आप उसके लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट करें w w dot Ravi books P D F dot com. आप गूगल पर जब सर्च करेंगे उसके बाद आपको सारी बुक्स मिल जाएंगी। आप अपने अकॉर्डिंग वहाँ से जो भी बुक्स आपको अपने एग्ज़ाम के लिए चाहिए ईजिली बाय कर सकते हैं। और अगर आज का सेशन आपको फ्रेंड्स अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन है, which state government has launched a welfare scheme Mahtari Vandan Yojana. किसने शुरू करी है महतारी वंदन योजना को? तो ये योजना शुरू करी है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। अब बात करेंगे इस स्कीम के माध्यम से क्या होगा। देखिए तो इस स्कीम, इस स्कीम के तहत एक हज़ार रुपये पर मंथ यानी बारह हज़ार रुपये एक साल में जो है डायरेक्ट जो मैरिड वुमेंस हैं उनको DBT, direct benefit transfer DBT के माध्यम से उनके बैंक अकाउंट में उनको भेजे जाएंगे। जो मैरिड वुमेंस होंगी उनका डोमिसाइल छत्तीसगढ़ का होना चाहिए और उनकी एज 21 साल से अधिक होनी चाहिए, वही इस स्कीम का बेनिफिट ले सकती हैं। तो ये स्कीम कौन सी है? महतारी वंदन योजना।
Next question, which state or UT police launched Operation Kamadhenu to curb the issue of cattle smuggling? पशु तस्करी के मुद्दे पर अंकुश लगाने के लिए ऑपरेशन कामधेनु को किसने शुरू किया? तो ये ऑपरेशन शुरू किया है जम्मू कश्मीर की पुलिस ने। इसका मेन उद्देश्य क्या है कि जो पशुओं की तस्करी होती है, जो उनकी स्मगलिंग होती है, सिर्फ उसको रोकना नहीं बल्कि उनके पीछे के जो मास्टरमाइंड्स हैं, जो भी इस पूरी प्लानिंग को करते हैं, उनको पकड़ना इसका उद्देश्य है। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state government launched Kalaignar sports kit scheme? Kalaignar sports kit योजना किस सरकार ने शुरू की है? तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। इस स्कीम के माध्यम से जो स्पोर्ट इक्विपमेंट्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे 12,000 विलेज पंचायत्स को। और एम करुणानिधि की बर्थ एनिवर्सरी या जो जन्म शताब्दी है उसके उपलक्ष्य में जो है इस स्कीम को शुरू किया गया था। तो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स को डिस्ट्रीब्यूट करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट स्कीम है निंगल नलमा स्कीम। याद रखिएगा क्या नाम है, निंगल नलमा योजना, और किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो इस स्कीम को शुरू किया है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। इस स्कीम की बात करते हैं तो देखिए इसका मेन उद्देश्य क्या है, Improving the health index and social wellbeing of all citizens and making them aware of the Tamil Nadu government scheme. सभी नागरिकों के स्वास्थ्य सूचकांक और सामाजिक कल्याण में सुधार लाने और तमिलनाडु गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स हैं उन सभी स्कीम्स के बारे में जागरूक करने के उद्देश्य से इस योजना को शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, which state government launched chief minister Vayoshri Yojana? तो मुख्यमंत्री वायोश्री योजना को किसने शुरू किया? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। इस स्कीम का बेनिफिट 15 लाख सीनियर सिटीजन्स को जो है मिलेगा, जो कि फिजिकल और मेंटल डिसेबिलिटी से सफ़र कर रही हैं, जो कि शारीरिक और मानसिक विकलांगता से पीड़ित हैं, उनको यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा इस स्कीम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government introduced the first witness protection scheme for justice delivery? किस राज्य सरकार ने न्याय प्रदान करने के लिए पहली गवाह संरक्षण योजना शुरू की? तो ये योजना शुरू की है असम गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन है, which state has launched booth Rabta website for election related information? तो इलेक्शन रिलेटेड इंफॉर्मेशन के लिए बूथ राबता वेबसाइट को किसने लॉन्च किया? तो ये वेबसाइट लॉन्च की थी पंजाब सरकार ने। तो इस वेबसाइट के माध्यम से ना सिर्फ वोटर्स जो है बल्कि जो पोलिंग पर्सनल हैं जो वहाँ पे वर्क कर रही हैं पोलिंग स्टेशंस पे अपने अपने, उनको भी हर एक सिचुएशन में, हर एक सर्कमस्टांसेस में इससे मदद मिली थी। तो इस, अ, जो है वेबसाइट को पंजाब गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया था। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स महतारी वंदन योजना की किसने शुरू करी है? तो छत्तीसगढ़ की सरकार ने जो है इस योजना को स्टार्ट किया है। अगला क्वेश्चन है which state government has launched Mukhyamantri Kisan Samman Nidhi scheme. So अभी हाल ही में देखिए मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना किसने शुरू की? तो राजस्थान गवर्नमेंट ने इस योजना को शुरू किया है। ये जो है एक इनकम सपोर्ट स्कीम है जो कि फार्मर्स की इनकम को बूस्ट करने के लिए इस स्कीम को शुरू किया गया था। इस स्कीम के तहत जो भी एलिजिबल फार्मर्स होंगे उनको एक साल में दो हज़ार रुपये मिलेंगे। अभी दो हज़ार रुपये जो उन्हें मिलेंगे कि तीन इंस्टॉलमेंट में मिलेंगे, जिसमें पहली इंस्टॉलमेंट होगी थाउजेंड रुपीज़ की, दूसरी और तीसरी होगी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। तो इस तरह से फार्मर्स को एक साल में कितने रुपए रिसीव होंगे? Two thousand rupees. अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने हिमालयन बास्केट लॉन्च किया है? तो उत्तराखंड गवर्नमेंट ने लॉन्च की है हिमालयन बास्केट को। इसे उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी जी ने लॉन्च किया था। ये जो इनिशिएटिव शुरू किया था देखिए, इसमें इन्वॉल्व क्या है? परचेजिंग एग्रीकल्चर प्रोडक्ट जैसे कि milk, turmeric, mint, processing them into various product and supplying them internationally. तो इस पहल में जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट हैं उनसे अलग-अलग उत्पादों को, मतलब उन सभी प्रोडक्ट से, जैसे मिल्क से कोई एक नया जो है प्रोडक्ट बनाना और फिर उसको इंटरनेशनल सप्लाई करना, ये है इस स्कीम का उद्देश्य है। नेक्स्ट है चीफ मिनिस्टर्स मन्नुयर काथू मन्नुयर कापोम स्कीम। कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने ये योजना शुरू की है? तो मुख्यमंत्री मन्नुयर काथू मन्नुयर कापोम योजना को शुरू किया है किसने? तमिलनाडु सरकार ने। तो तमिलनाडु के सीएम जो है एम के स्टालिन, उन्होंने लॉन्च की थी ये स्कीम और इसका मेन उद्देश्य क्या था? टू इम्प्रूव सॉइल हेल्थ, मिट्टी की जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करना इसका उद्देश्य रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है एनटीआर भरोसा पेंशन स्कीम? एनटीआर भरोसा पेंशन योजना को शुरू किया है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने। इस स्कीम के माध्यम से the pension for old aged people, widows, weavers, toddy tappers, fisherman, single women, traditional cobblers, transgender artist, तो इन सभी की जो पेंशन है उनको तीन हज़ार से बढ़ाकर कितना किया गया? फोर थाउजेंड पर मंथ। इसके अलावा जो डिसेबल्ड हैं, जो मल्टी डिफॉर्मिटी लेप्रोसी के पेशेंट हैं, उनकी जो पेंशन है उसको तीन हज़ार से बढ़ाकर सिक्स थाउजेंड पर मंथ किया गया है। तो एन टी आर भरोसा पेंशन स्कीम ये शुरू की है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने।
आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Which state government has launched Pirul Pao Pes, Pirul Lao Paise Pao campaign to contain the raging forest fire in the state? पिरुल लाओ पैसे पाओ अभियान किसने शुरू किया? तो ये अभियान शुरू किया है उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। अब इस अभियान के तहत देखिए जो वहाँ के लोकल हैं, जो विलेजर्स हैं, वो क्या करेंगे, जो ड्राई पिरुल है जिसे कहते हैं चीड़ के पेड़ की पत्तियाँ, उनको फॉरेस्ट से कलेक्ट करेंगे और एक डेजिग्नेटेड पिरुल कलेक्शन सेंटर बनाया गया है, वहाँ तक उसको ले जाएंगे। अब जितना वो ड्राई पिरुल कलेक्ट करेंगे उतन उसके बदले में उनको कुछ पैसे, कुछ अमाउंट भी उनको दिया जाएगा। तो यही है कैंपेन पिरुल लाओ पैसे पाओ कैंपेन। अगला क्वेश्चन है, which state government has launched IT Saksham Yuva scheme 2024? तो किस राज्य सरकार ने शुरू की है IT सक्षम युवा योजना? इसे शुरू किया है किसने? हरियाणा गवर्नमेंट ने। इस स्कीम के under employment will be provided to the youth who are graduate और post graduate applicant from IT background. जो भी IT background से ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, उन सभी युवाओं को रोज़गार उपलब्ध कराया जाएगा इस स्कीम के तहत। अगला क्वेश्चन है, Union Home Minister and Cooperation Minister Amit Shah launched the nano fertilizer subsidy scheme for farmers in which state? Amit Shah ने किस राज्य में किसानों के लिए नैनो उर्वरक सब्सिडी योजना शुरू की है? तो इसे लॉन्च किया है कहाँ, कौन से स्टेट में? गुजरात स्टेट में। इस स्कीम में देखिए फार्मर्स अगर नैनो फर्टिलाइज़र्स को ख़रीदते हैं उनको 50% की मदद की जाएगी, 50% की जो है किसानों को सहायता की जाएगी। तो 50% गवर्नमेंट पे करेगी, 50% ही किसानों को पे करना होगा। और यही स्कीम है nano fertilizer subsidy scheme. Next question, which state government has decided to establish a state water informatics centre? किस राज्य सरकार ने राज्य जल सूचना विज्ञान केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये निर्णय उड़ीसा गवर्नमेंट ने लिया है। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर जो है नवीन पटनायक, उन्होंने जो है इसको इस इस सेंटर के एस्टेब्लिशमेंट को मंजूरी दी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है इंदिरम्मा हाउसिंग स्कीम किस राज्य सरकार ने शुरू की है? इंदिरम्मा आवास योजना को तेलंगाना गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। इस योजना की बात करते हैं तो देखिए under the scheme the Congress government will provide 5 lakh rupees financial assistance to construct houses for those who already own a housing plot. जिनके पास घर बनाने के लिए प्लॉट है तो उनको 5 लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी। तो उसके लिए आपके पास एक जगह होनी चाहिए घर बनाने के लिए, फिर गवर्नमेंट आपको 5 लाख रुपए की सहायता देगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state recently launched the Nakshatra Sabha astro tourism campaign. So हाल ही में किस राज्य ने नक्षत्र सभा खगोल पर्यटन अभियान शुरू किया है? तो ये अभियान शुरू किया है उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। इस इनिशिएटिव में देखिए सिर्फ स्टार्स को ऑब्जर्व करना ही नहीं बल्कि इसमें बहुत सारे बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी कराई शामिल है, जैसे कि star gazing, special solar observations, astro photography contest, camping under the stars. तो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ जो हैं इस कैंपेन के माध्यम से कराई गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched the Mukhyamantri Yuva Karya Prashikshan Yojana. तो किस राज्य सरकार ने शुरू की है मुख्यमंत्री युवा कार्य प्रशिक्षण योजना को? आंसर महाराष्ट्र। इस योजना को शुरू करने का मेन उद्देश्य क्या है? To provide valuable internship opportunities, equipping young individuals with essential skills and enhancing their employability in a competitive job market. तो जो भी इंटर्नशिप की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो प्रोवाइड करना, जो यंग हैं, जो युवा हैं, उनको जो भी स्किल्स की ज़रूरत है वो उनको प्रोवाइड करना, ये है इस योजना का उद्देश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state CM has launched agriculture loan waiver scheme. कृषि ऋण माफ़ी योजना किसने शुरू की है? तो ये योजना शुरू की है तेलंगाना गवर्नमेंट ने। तो इस योजना के माध्यम से फार्मर्स की जो फार्मर्स ने जो लोन लिया है तो इस, इसको कई सारे फेजेस में शुरू किया गया है। देखिए तो पहले फेज़ में एक लाख रुपए तक के ऋण वाले किसानों के खातों में कुछ अमाउंट जमा कराया जाएगा। फिर सेकेंड फेज़ में जिनके पास डेढ़ लाख रुपए का लोन है उससे उनकी उनको मदद की जाएगी। फिर थर्ड फेज़ में जिनके पास दो लाख रुपए तक का लोन है उनकी मदद की जाएगी। तो फार्मर्स को लोन में हेल्प करने के लिए शुरू की गई थी एग्रीकल्चर लोन वीवर स्कीम, और किसने शुरू की थी? तेलंगाना सरकार ने। अगली स्कीम है राजीव गांधी सिविल अभय हस्तम स्कीम। सो ये स्कीम किसने शुरू की है? तेलंगाना सरकार ने, राजीव गांधी नागरिक अभय हस्तम योजना। इस योजना की बात करते हैं सो तेलंगाना से जो भी देखिए सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स है, जो सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं और जिन्होंने प्री क्वालिफाई कर लिया, तो उनको मेंस एग्ज़ाम में क्वालिफाई करने के लिए गवर्नमेंट उन्हें प्रिपरेशन के लिए एक लाख रुपए की सहायता प्रदान करेगी। अगले क्वेश्चन में पूछा है, which state government has launched Shramik Basera Yojana. किस राज्य सरकार ने शुरू की है श्रमिक बसेरा योजना?
तो ये योजना शुरू की है फ्रेंड्स गुजरात सरकार ने। इस स्कीम के माध्यम से गवर्नमेंट टेम्प्ररी हाउसिंग प्रोवाइड करेगी, यानी अस्थायी आवास उपलब्ध कराएगी। जो भी अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के वर्कर्स हो गए, लेबर्स हो गए, उनको पाँच रुपये पर डे, एक दिन का सिर्फ पाँच रुपये का रेंट दिया जाए, दे, देना होगा उनको। तो पाँच रुपये पर डे के हिसाब से उनको अस्थायी आवास उपलब्ध करवाएगी गवर्नमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन में है Naavu Manujaru programme to improve the think capacity of the student is launched by which state. So Naavu Manujaru कार्यक्रम को किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया है कर्नाटक सरकार ने। इसका मेन उद्देश्य क्या है प्रोग्राम का कि स्टूडेंट्स की जो थिंक कैपेसिटी है, सोचने की जो क्षमता है, उसको इम्प्रूव करना, बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट में उसको हेल्प करना इसका उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है which state government has launched an initiative to support young entrepreneurs, और इसका नाम है एम युवा, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान। तो एम युवा नाम से जो इनिशिएटिव है इसे शुरू किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने। इस इनिशिएटिव को शुरू करने का उद्देश्य है हर साल एक लाख जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको प्रिपेयर करना, उनको तैयार करना। तो ये योजना जो यंग, देखिए यंग एंटरप्रेन्योर्स है ना, उनको पाँच लाख रुपए तक की उनके प्रोजेक्ट के लिए उनको इंटरेस्ट फ्री लोन जो है प्रोवाइड करती है। तो उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो अपना काम जो है आसानी से कर सके, अपने स्टार्टअप को आगे बढ़ा सकें। Next question, which state government launched widow remarriage incentive scheme? किस राज्य सरकार ने विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू की है? तो ये योजना झारखंड सरकार ने स्टार्ट की है। तो देखिए इस स्कीम के माध्यम से जो भी विडोज़ हैं, जो विधवा हैं, जो अपनी हस्बैंड की डेथ के बाद दोबारा से मैरिज करना चाहती हैं, सरकार की ओर से उनको दो लाख रुपए तक का इंसेंटिव यानी प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government has launched Nand Baba milk mission scheme? किसने शुरू की है? तो नंद बाबा दूध मिशन योजना ये शुरू की है किसने? तो यहाँ पे राइट आंसर है उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो है इस योजना को शुरू किया है। इस स्कीम के माध्यम से प्रोवाइड किए जाएंगे milk producers the facility of selling their milk at a reasonable prices in villages. So ये जो योजना है, जो दूध उत्पादक है उनको डेयरी सहकार समिति के माध्यम से गांव में उचित मूल्य पर अपना दूध बेचने की सुविधा ये प्रदान करती है।
अगला क्वेश्चन है, which state government launched Indira Gandhi Pyari Behna Sukh Samman Nidhi Yojana. योजना का नाम क्या है? इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना, और ये शुरू की है हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। इस स्कीम को शुरू करने का उद्देश्य है जो स्टेट की देखिए कल्चरल हेरिटेज है, जो सांस्कृतिक विरासत है, उसके विकास और संरक्षण में जो वुमेंस का कंट्रीब्यूशन रहा है उसको सम्मानित करना। इस स्कीम को लॉन्च किया था हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने। अगला क्वेश्चन है, which state government launched my school my pride campaign. तो किस राज्य सरकार ने मेरा स्कूल मेरा गांव अभियान शुरू किया? हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pachthuruthu project to achieve net zero carbon target is launched by which state. तो पचथुरुथु परियोजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? ये योजना केरल सरकार ने शुरू की है। इस योजना का मेन उद्देश्य क्या है? To create man made mini forest, मानव निर्मित लघु वन बनाना, ग्रीनिंग बैरन लैंड, पेड़ और जो नेटिव प्लांट्स है उनको लगाकर जो बंजर भूमि है, जो बिल्कुल बैरन लैंड है, उसको हरा भरा करना इसका उद्देश्य है प्रोजेक्ट का। अगला क्वेश्चन है, in which state has Tata Power Solar System Limited recently launched Ghar Ghar solar initiative. इस इनिशिएटिव को किसने शुरू किया? Tata Power Solar System Limited ने। और ये किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये इनिशिएटिव शुरू किया गया उत्तर प्रदेश स्टेट में। तो इस इसका इस इनिशिएटिव का उद्देश्य क्या है? To provide clean energy to every home through solar solutions. इसका उद्देश्य है सौर ऊर्जा समाधानों के माध्यम से प्रत्येक घर को स्वच्छ ऊर्जा उपलब्ध कराना। अगला क्वेश्चन देखिए, name the operation launched Uttarakhand police for the smooth conduct of Kedarnath Dham Yatra 2024 in Rudraprayag Uttarakhand. Uttarakhand के रुद्रप्रयाग में केदारनाथ धाम यात्रा 2024 के सुचारू संचालन के लिए उत्तराखंड पुलिस के द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम बताइए। तो ऑपरेशन का नाम क्या रखा गया? ऑपरेशन मर्यादा। सो, इस ऑपरेशन के माध्यम से देखिए जो भी पिलग्रिम्स, जो तीर्थयात्री जो कि केदारनाथ धाम यात्रा पे आते हैं देखिए, तो वहाँ पे एक तरीके से वो हर एक चीज़ को मर्यादा में रखें। तो इस ऑपरेशन के तहत अगर कोई भी कोई भी ऐसे गलत काम करता है जो कि टेम्पल्स के या धाम के लिए गुड नहीं है, उनके अगेंस्ट में स्ट्रिक्ट एक्शन भी लिया जाएगा।
नेक्स्ट है which states police in association with the border security force and village defence committees have launched mission Nishchay. Mission Nishchay जो है ये शुरू किया है पंजाब सरकार ने। पंजाब राज्य की पुलिस ने इसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के साथ मिलकर इस मिशन को शुरू किया है। इस मिशन की बात करते हैं तो इसमें देखिए एक तरीके का ये ड्रग्स के अगेंस्ट शुरू किया गया था। सो इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पर स्थित जो 42 विलेजेस हैं उन विलेजेस में जो रेजिडेंट्स रहते हैं उनसे रीच आउट कर जो भी देखिए सप्लाई हो रही है ड्रग्स की, जो डिमांड हो रही है उसके बारे में जो खुफिया जानकारी है उसको इकट्ठा करना इसका उद्देश्य है। Next question, in June 2024 which state chief minister has inaugurated the Janata Bhavan solar project? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जनता भवन सोलर परियोजना का उद्घाटन किया है? तो इसे इनॉग्रेट किया है असम स्टेट गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which is the first high court in the country to launch menstrual leave policy recently? हाल ही में मासिक धर्म अवकाश नीति शुरू करने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय कौन सा है? तो ये है friends Sikkim high court. So Sikkim high court ने जो है शुरू की है मेंस्ट्रुअल लीव पॉलिसी को, जिसके तहत जो महिलाएं हैं वो हर एक महीने में जो दो तीन डेज़ होते हैं उन डेज़ की छुट्टी ले सकती हैं, मेंस्ट्रुअल लीव ले सकती हैं हर एक मंथ। अगला क्वेश्चन देखिए, खारची पूजा जो कि एक एंशिएंट फेस्टिवल है, प्राचीन त्यौहार है, ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो खारची पूजा त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया जाता है और इस बार इसकी थीम क्या रही? Green is the future. Next question देखिए, Nagi and Nakti bird sanctuary, इनको अभी रिसेंटली रामसर साइट्स में जोड़ा गया है। These are located in which state? तो नागी और नकटी पक्षी जो अभ्यारण्य हैं ये फ्रेंड्स कहाँ पे लोकेटेड हैं? बिहार स्टेट में। नेक्स्ट है, which of the following will be the fifth tiger reserve in Uttar Pradesh? निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का पांचवा बाघ अभ्यारण्य होगा? Right answer Suhelwa wildlife sanctuary. तो यूपी में इससे पहले चार टाइगर रिजर्व हैं जिनके नाम हैं Dudhwa national park, Pilibhit tiger reserve, Amangarh tiger reserve और रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और अब यहाँ का जो पांचवा टाइगर रिजर्व है वो कौन सा बना है? Suhelwa wildlife sanctuary. UP की फॉर्मेशन हुई थी ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 1950 को। कैपिटल लखनऊ है। सीएम है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Gorsam Kora festival was celebrated in which state? So Gorsam Kora महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो ये सेलिब्रेट किया गया है अरुणाचल प्रदेश में। और गोरसम कोरा फेस्टिवल की इस बार थीम रही ज़ीरो वेस्ट फेस्टिवल।
अगला क्वेश्चन है, Union Minister Arjun Munda laid the foundation stone of Centre for Preservation and Promotion of Tribal Culture and Heritage in which state? तो क्वेश्चन में पूछा है कि अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में जनजातीय संस्कृति और विरासत के संरक्षण और संवर्धन केंद्र की आधारशिला रखी? तो ये कहाँ रखी है? झारखंड स्टेट में। Next question, Kozhikode was officially declared India's first UNESCO city of literature. तो कोझिकोड को आधिकारिक तौर पर भारत का पहला यूनेस्को साहित्य का शहर घोषित किया गया। ये किस राज्य में स्थित है? तो कोझिकोड जो है ये है केरल राज्य में। इसके अलावा एक और शहर याद रखिएगा, ग्वालियर। सो मध्य प्रदेश का जो ग्वालियर शहर है उसे म्यूजिक कैटेगरी में लिस्टेड किया गया है। यूनेस्को का पूरा नाम है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. Formation हुई थी 16 नवंबर 1945 को। हेडक्वार्टर है इसका पेरिस फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है Kerala Assembly passed a resolution to change the state's name to Keralam. Kerala विधानसभा ने राज्य का नाम बदलकर केरलम करने का प्रस्ताव पारित किया है। किस आर्टिकल के तहत जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किसी भी स्टेट का नाम बदल सकती है? तो ये कर सकती है आर्टिकल 3 के तहत। अगला क्वेश्चन है, where is India's first oil palm processing unit started operation? Bharat की पहली ऑयल पाम प्रसंस्करण इकाई का संचालन कहाँ शुरू हुआ है? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल ईटानगर है। सीएम है यहाँ पे पेमा खांडू और गवर्नर है कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक। राज्यसभा की सीट्स हैं एक और लोकसभा की हैं दो। अगला क्वेश्चन है, which state government has reserved 33% of government contract jobs for women? महिलाओं के लिए 33% सरकारी अनुबंध नौकरियां किस राज्य सरकार ने आरक्षित की हैं? कर्नाटक गवर्नमेंट ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, mission 414 campaign has been launched by the Election Commission in which state? चुनाव आयोग के द्वारा मिशन 414 जो अभियान है किस राज्य में शुरू किया गया है? तो ये अभियान शुरू किया गया हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, which state government launched Dhami against drugs campaign? Drugs के खिलाफ धामी अभियान किसने शुरू किया है? ये अभियान शुरू किया है उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर ने। इस कैंपेन के का लक्ष्य क्या है? 2025 तक जो नशीली दवा है, जो ड्रग्स हैं, उसके दुरुपयोग को ख़त्म करना और एक हेल्दी और ड्रग फ्री सोसाइटी, नशा मुक्त समाज बनाना इसका उद्देश्य है।
अगला क्वेश्चन है, which state government has launched a new initiative जिसका नाम है सड़क सुरक्षा फोर्स। सड़क सुरक्षा बल नामक एक नई पहल किसने शुरू की है? पंजाब गवर्नमेंट ने। इसका मेन उद्देश्य क्या है? तो फ्रेंड्स, इस इनिशिएटिव का उद्देश्य है ट्रैफिकिंग मूवमेंट, यातायात व्यवस्था में सुधार लाना और जो रोड एक्सीडेंट्स होते हैं उनको कम करना। Next question, by which states police have adopted self balancing e scooters for smart patrols? किस राज्य की पुलिस ने स्मार्ट गश्त लगाने के लिए सेल्फ बैलेंसिंग ई स्कूटर को अपनाया है? तो ये किसने शुरू किया है? उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। तो उत्तराखंड के जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं डीजीपी, उन्होंने शुरू किया, उन्होंने फ्लैग ऑफ किया था इसे अभिनव कुमार ने। अगला क्वेश्चन है, which state government developed a pendant shape device जिसका नाम रखा गया है नीतीश। फार्मर्स के लिए जो ये पेंडेंट शेप डिवाइस है किसने डेवलप करी है? तो इसे शुरू किया है या डेवलप किया है बिहार गवर्नमेंट ने। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, नीतीश जो डिवाइस है इसका पूरा नाम है novel initiative technological intervention for safety of human lives. तो ये जो डिवाइस होगी ना, इसमें वॉइस मैसेज का यूज़ किया गया है अलर्ट भेजने के लिए। जैसे कभी भी बाढ़ आ जाती है, हीट वेव्स, कोल्ड वेव या फार्मर्स को मदद करने के लिए इसमें अलर्ट दिया जाएगा और वॉइस मैसेज के थ्रू इसमें अलर्ट्स दिया जाएगा। नेक्स्ट है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है Lokpath mobile application for public? जनता के लिए लोकपथ मोबाइल एप्लीकेशन को देखिए किसने लॉन्च किया है? मध्य प्रदेश सरकार ने। ये जो मोबाइल एप्लीकेशन है ये फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी for the general public to report problems on the routes. तो आम जनता को रूट्स पर समस्याओं की सूचना देने की सुविधा मिलेगी और जो ऑफिसर्स हैं उनकी जवाबदेही यानी अकाउंटेबिलिटी भी सुनिश्चित होगी। नेक्स्ट है, the Uttar Pradesh government will set up the country's first conservation centre for Ganga Tiri cows in which city? Uttar Pradesh सरकार ने किस शहर में गंगा तीरी गाँव के लिए, गायों के लिए देश का पहला संरक्षण केंद्र शुरू किया है? तो ये खोला है वाराणसी शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने रिसेंटली लॉन्च की है स्वयं स्कीम? स्वयं योजना ये किसने शुरू करी है? उड़ीसा गवर्नमेंट ने। इस स्कीम की बात करें तो इसमें देखिए स्वयं योजना जो है इसके तहत जो स्टेट के यूथ हैं, जो युवा हैं, उनको एक लाख रुपए तक का इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया जाएगा।
Next question, recently Kazi Nemu इसे अभी किस राज्य के स्टेट फ्रूट यानी राज्य फल के रूप में मान्यता दी गई है? काजी नीमू जो है ये स्टेट फ्रूट बन गया है असम राज्य का। असम के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं अतुल बोरा, इन्होंने अनाउंस किया है काजी नीमू को as a state fruit of Assam. ये एक लेमन टाइप फ्रूट है और इस, इसको ऑलरेडी जीआई टैग भी रिसीव में है। इसके बाद नेक्स्ट है अंबाजी वाइट मार्बल, जिसे भी हाल ही में जीआई टैग मिला, ये कौन से स्टेट से बिलोंग करता है? तो अंबाजी वाइट मार्बल जो है ये संबंधित है किस राज्य से? गुजरात से। नेक्स्ट है recently which state government has enforced state wide ban on gutkha and pan masala. किस राज्य सरकार ने गुटखा और पान मसाले पर राज्यव्यापी प्रतिबंध लागू किया है? तो ये किसने किया है? तेलंगाना सरकार ने। Next question, Madhubabu pension Yojana recently जो कि न्यूज़ में रही थी, कौन से स्टेट से जुड़ी है? मधुबाबू पेंशन योजना ये जुड़ी है उड़ीसा स्टेट से। नेक्स्ट है which state government has launched Van Mitra scheme. किस राज्य सरकार ने शुरू की है वन मित्र योजना? तो हरियाणा गवर्नमेंट ने स्टार्ट की है इस योजना को। वन मित्र योजना का मेन उद्देश्य क्या है? जितने भी नॉन फॉरेस्ट एरिया हैं जहाँ पे देखिए प्लांट्स नहीं, बिल्कुल पेड़ पौधे नहीं हैं, तो वहाँ पे प्लांटिंग एक्टिविटीज़ की जाए और उस पर जो वहाँ की कम्युनिटी है उसका ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन किया जाए प्लांट्स को लगाने में। अगला क्वेश्चन है with with whose collaboration has the Sikkim government launched Sikkim Inspire initiative. Sikkim सरकार ने किसके सहयोग से सिक्किम इंस्पायर पहल शुरू की है? तो ये किसके सहयोग से की है? World bank. अगला क्वेश्चन है which of the following state governments has launched K smart. तो किस राज्य सरकार ने के स्मार्ट जो है इसे लॉन्च किया है? तो ये किसने शुरू किया है? केरल गवर्नमेंट ने। के स्मार्ट का पूरा नाम है Kerala solutions for managing administrative reformation and transformation. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल ये कहाँ पे आयोजित किया गया है? तो कैमल फेस्टिवल मनाया गया है फ्रेंड्स कहाँ पे? राजस्थान में। Next question, which state government will launch operation Amrit to control antibiotic abuse. कौन सी राज्य सरकार ने ऑपरेशन अमृत शुरू किया और इसमें एंटीबायोटिक दुरुपयोग को नियंत्रित करने के लिए इस ऑपरेशन को शुरू किया गया और ये किसने शुरू किया है? केरल सरकार ने। ऑपरेशन अमृत का पूरा नाम है anti microbial resistant intervention for total health. इस इनिशिएटिव के माध्यम से देखिए फार्मेसीज जो है बिना प्रिस्क्रिप्शन के एंटीबायोटिक नहीं दे सकती। तो बिना प्रिस्क्रिप्शन के एंटीबायोटिक्स बेचने वाली फार्मर्स की जानकारी औषधि नियंत्रण जो ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट है उनको दिया जाएगा इस स्कीम के माध्यम से। तो आपके पास जब जो है प्रिस्क्रिप्शन होगा तभी फार्मेसीज़ को उस प्रिस्क्रिप्शन के माध्यम से एंटीबायोटिक देनी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स थी, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो मैंने आपको सभी कवर करा दी हैं एक ही वीडियो में। अब बात कर लेते हैं टेस्ट क्वेश्चंस की। तो आइए फ्रेंड्स देखिए पहला टेस्ट का क्वेश्चन क्या है, किस स्टेट ने लॉन्च की हिमालयन बास्केट को? और अगला क्वेश्चन है किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है योग्य श्री स्कीम? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर फ्रेंड्स आप लोगों को लिखने हैं हमें कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। स्टेट गवर्नमेंट की जो भी इंपॉर्टेंट स्कीम्स थी वो मैंने आपको सभी इसी वीडियो में कवर करा दिया है। तो अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching this video.